हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल DREAM Classes में। तो दोस्तों, अगर आप इस बार बोर्ड का एग्ज़ाम देने वाले हैं, क्लास 12th का एग्ज़ाम देने वाले हैं स्टूडेंट्स, तो हम आपके लिए 100, जी हाँ स्टूडेंट्स, 100 शॉर्ट क्वेश्चन लेकर आए हैं। और आपको पता है कि बोर्ड के एग्ज़ाम में लगभग में 15 से 18 शॉर्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं 2 नंबर के, जिसमें से 10 प्रश्नों का हमें सही सही जवाब देना होता है। तो स्टूडेंट्स, ये जो हम आपको 100 टॉप 100 शॉर्ट क्वेश्चन लेकर आए हैं, इन 100 क्वेश्चनों को अगर आप अच्छे से पढ़ लेते हो तो हम पूरी गारंटी देते हैं कि आपके जितने भी क्वेश्चंस बोर्ड के एग्जाम में आएंगे वो एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ये हमारा वादा है। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। उम्मीद है कि बड़े ही दिलचस्प तरीके से आप इस वीडियो को देखिएगा और पूरी वीडियो देखिएगा, एक भी वीडियो, एक भी क्वेश्चन, एक भी टॉपिक मिस नहीं करना है, ताकि आपका एग्ज़ाम अच्छा हो सके और इस बार अधिक से अधिक मार्क्स आप गेन कर सकें। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए तो यहाँ पर देखिए हमने हेडिंग बनाया physics VVI short question. ये DREAM Classes के थ्रू हमारे चैनल का नाम है, क्लास 12th के लिए है और हम यहाँ पर मिनिमम 100 शॉर्ट क्वेश्चन का डिस्कस करेंगे, जो एकदम बिल्कुल मोस्ट हाईलाइटेड क्वेश्चंस रहेंगे इस बार बोर्ड के एग्जाम के लिए। ठीक है, इस बार जो आप अगर एग्जाम देने वाले हो तो पहला क्वेश्चन, आवेश क्या है, what is charge, इसको हमें परिभाषित करना है। तो कहेंगे स्टूडेंट्स, इसको मैं थोड़ा जूम करता हूँ, जस्ट वेट एक सेकेंड। हाँ, तो हम कहेंगे स्टूडेंट्स कि आवेश किसी पदार्थ का वह गुण है जिसके कारण वह विद्युतीय क्षेत्र को उत्पन्न करता है तथा अनुभव भी करता है। ठीक है, चार्ज जो है, आवेश जो है, किसी पदार्थ का वह गुण है, वह गुण है जिसके कारण वह विद्युतीय क्षेत्र को भी उत्पन्न करता है और साथ-साथ उसका अनुभव भी करता है। क्या कहलाता है? चार्ज कहलाता है, आवेश कहलाता है। दूसरे प्रश्न की ओर आते हैं स्टूडेंट्स। क्वेश्चन नंबर दूसरा करा है कि विद्युतीय क्षेत्र रेखा को परिभाषित करें। ठीक है, विद्युतीय क्षेत्र रेखा को परिभाषित करें, ये हमारा आज का दूसरा क्वेश्चन है। चलिए कहना, कहना चाहेंगे हम इसके बारे में, ज़्यादा तो नहीं बट बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है विद्युतीय क्षेत्र रेखा। टॉप 100 शॉर्ट क्वेश्चन, एक भी क्वेश्चन अगर बोर्ड के एग्जाम में छूट जाए ना तो उसकी पूरी गारंटी हम लेते हैं। ठीक है, कहा गया है कि किसी आवेश यानी किसी चार्ज के चारों ओर विद्युतीय क्षेत्र रेखा एक काल्पनिक वक्र होता है। जैसे आप देखते हो कि किसी वायर के पास आप जाते हो तो लगता है कि वायर हमें अपनी ओर अट्रैक्ट कर रहा है, अपनी ओर आकर्षित कर रहा है। तो वही हमारा विद्युतीय क्षेत्र का एक उदाहरण है। जैसे हम इस पर पूरी डिटेल्स के साथ पहले पढ़ेंगे कि किसी आवेश के चारों ओर विद्युतीय क्षेत्र रेखा एक काल्पनिक वक्र होता है।
जिसके किसी भी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र की दिशा को बतलाता है। ठीक है, ये बिल्कुल शॉर्ट क्वेश्चन है, एग्जाम में अगर पूछेगा तो बिल्कुल शॉर्ट तरीके से लिखेगा, और इन सभी शॉर्ट क्वेश्चन को हम अपने लैंग्वेज से लिख कर लाए हैं आपके लिए। ठीक है, तो कहा गया है कि किसी आवेश के चारों ओर विद्युतीय क्षेत्र रेखा एक काल्पनिक वक्र होता है जिसके किसी भी बिंदु पर, ठीक है, कोई भी पॉइंट पर खींची गई स्पर्श रेखा जो बिंदु को स्पर्श करके चले उस बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र की दिशा को बतलाता है। ओके स्टूडेंट्स, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि आपने काफी बार सुना होगा कि दो विद्युतीय क्षेत्र रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती। इसका क्या रीजन है कि दो विद्युतीय क्षेत्र रेखाएं जो है वो एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती है। ठीक है स्टूडेंट्स, चलती चलिए इस पे हम डिस्कस करते हैं। दो विद्युतीय क्षेत्र रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती है, इसका क्या रीजन है। चलिए इसके, इसके बारे में हम कहना चाहेंगे कि अगर दो विद्युतीय क्षेत्र रेखा एक दूसरे को एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगी तो उस पर, उस बिंदु पर दो स्पर्श रेखा खींची जा सकती है। और हम लोग जानते हैं कि विद्युतीय क्षेत्र रेखा के किसी भी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु उस बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र की दिशा को बतलाता है। इस प्रकार उस बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र की दो दिशा होगी, ठीक है, जो भौतिक रूप से कभी संभव ही नहीं है। विद्युतीय क्षेत्र की को जब भी रहेगी तो कोई एक ही दिशा रहेगी ना, और यहाँ पर जब हम एक ही बिंदु पर दो स्पर्श रेखा खींच देंगे तो दो दिशा हो जाएगी, और ये भौतिक रूप से संभव नहीं है, ठीक है, इसलिए विद्युतीय क्षेत्र रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती। एक बार हम फिर से इस पर डिस्कस करना चाहेंगे क्योंकि इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। सवाल पूछा गया फिजिक्स में कि दो विद्युतीय क्षेत्र रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती, इसका क्या रीजन है। ठीक है, तो हम कहना चाहेंगे कि अगर दो विद्युतीय क्षेत्र रेखा एक ही एक दूसरे को एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगी तो उस बिंदु पर दो स्पर्श रेखा खींची जाती है, खींची जा सकती है। ठीक है, और हम लोग जानते हैं कि विद्युतीय क्षेत्र रेखा के किसी भी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र की दिशा को बताता है। इस प्रकार उस बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र की दो दिशा होगी, जो हम भौतिक रूप से कभी पॉसिबल ही नहीं है, इसलिए विद्युतीय क्षेत्र रेखा एक दूसरे को एक दूसरे के ऊपर प्रतिच्छेद नहीं करती है। ठीक है, चलिए आवेश के गुण काफी बार पूछता है कि आवेश के गुणों को लिखें कि आवेश का कौन-कौन सा गुण है। सबसे पहला तो हम कहेंगे चार्ज के बारे में, आवेश के बारे में कि आवेश पॉजिटिव और निगेटिव यानी धनात्मक और ऋणात्मक दोनों होता है। आवेश के गुणों को लिखिए तो सबसे पहले हम कहना चाहेंगे कि आवेश धनात्मक और ऋणात्मक दोनों होता है। ठीक है, दूसरा हम कहना चाहेंगे कि आवेश एक अदिश राशि है, सदिश नहीं। ठीक है, आवेश एक अदिश राशि है। ठीक है, आपने स्केलर एंड वेक्टर पढ़ा होगा इलेवेंथ में, डायमेंशन पढ़ा होगा, the dimension of a physical quantity or power to which the fundamental unit it called unit, नहीं तो ये सब आपने पढ़ा होगा। आ, सॉरी वो मैंने यूनिट के बारे में पढ़ दिया। The dimension of a physical quantity are with the fundamental unit mass, length and time. नहीं, ये होता है डायमेंशन की का डेफिनेशन, सॉरी। आवेश संरक्षी होता है, ठीक है, चार्ज जो होता है वो संरक्षित होता है। आवेश क्वांटमीकृत होता है, ये भी प्रश्न पूछता, जैसे विकल्प दिए रहेंगे कि आवेश इन सबों में क्या नहीं होता है, इस तरह का सवाल आपसे पूछा जाएगा। तो एक रहेगा पॉजिटिव, एक रहेगा निगेटिव, एक रहेगा अदिश, सदिश, संरक्षी, क्वांटमीकृत, तो वो सभी विकल्पों को आपको चूज करना है। और आवेश का परिमाण जो होता है ना वो वेग पर निर्भर करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रश्न पूछा जाएगा आपसे एक ऑब्जेक्टिव के रूप में कि क्या आवेश का परिमाण वेग पर निर्भर करता है? जी बिल्कुल, आवेश का परिमाण वेग पर निर्भर करता है। ओके स्टूडेंट्स, अब हम लोग पांचवें प्रश्न की ओर आते हैं। पांचवा जो आपका प्रश्न है बहुत ही अच्छा प्रश्न है। अच्छा, इस प्रश्न को बताने से पहले हम अपने स्टूडेंट्स को अपना व्हाट्सअप नंबर देना चाहेंगे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कह रहे थे सर हमें DREAM Classes का नोट्स खरीदना है, ठीक है, seven three three eight five eight. आप इस पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं अगर हमारी टीम फ्री रही तो, six two double zero seven three three eight five eight. और यहाँ से आप घर बैठे तीन महीने में पूरी तैयारी करके नोट्स खरीद सकते हैं। नोट्स का ज़्यादा फीस तो नहीं है स्टूडेंट्स, बिल्कुल कम है, तो आप बिल्कुल बहुत सारे एस एम एस कॉल करिए ताकि हमारी टीम आपको नोट्स प्रोवाइड कर सकें। और हम पूरी गारंटी के साथ कहते हैं अगर हमारे नोट्स को आप पढ़ेंगे, ऑल सब्जेक्ट का नोट्स देती है हमारी टीम, थोड़ी फ़ी लेती है वो मैं मानता हूँ, लेकिन ऑल सब्जेक्ट का देती है। और अगर घर बैठे कंप्लीट पैकेज चाहिए ना तो आप घर बैठे एट्टी नाइन्टी परसेंट लाओगे। ये DREAM Classes का वादा है, हमारा वादा है। पाँच साल से ऐसे नहीं यूट्यूब पे पढ़ा रहे इतना, ठीक है। चलिए बिल्कुल वहाँ पे आप मैसेज करिए, आपको बहुत सारा फायदा होगा। आवेश का क्वांटमीकरण क्या है? कह रहा है आवेश का परिमाण इलेक्ट्रॉन के पूर्णा पूर्णांकी गुणज, यानी जिसको करते हैं ना इंटी, इंटीग्रल मल्टीपल होता है, इसे ही आवेश का क्वांटमीकरण कहते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही छोटा है, जिसको आवेश यानी Q is equal to plus minus N E, जहाँ N की वैल्यू एक दो तीन चार पाँच, वो आपको बढ़ते रहेगा, ठीक है। बिल्कुल एक कॉपी रखिए और कॉपी में आप अपने सारे नोट्स को कंप्लीट करके एकदम बिल्कुल सेव, उसको बोलते हैं ना, अच्छे से संभाल कर रखिए, ठीक है। चलिए छठा क्वेश्चन आपके सामने ये रखा गया है कि कुलम्ब के नियमों को लिखें। बहुत ही अच्छा सवाल है, कुलम्ब के नियमों को लिखें, और बहुत बार पूछता है ये सब एग्जाम में, प्रीवियस ईयर्स पूछे गए क्वेश्चन है। मैं यूँ ही नहीं टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस में, टॉप हंड्रेड शॉर्ट क्वेश्चन में इसको शामिल कर रहा हूँ। तो देखिए कुलम्ब के दो नियम होते हैं। पहला नियम कि समान आवेशों में प्रतिकर्षण तथा असमान आवेशों में, ठीक है, समान आवेशों में एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, समान आवेशों में प्रतिकर्तन, प्रतिकर्षण तथा असमान आवेशों में आकर्षण, ठीक है, ये दो बार हमने लिख दिया था, वही मुझे लगा कंफ्यूज कैसे हो गए, कोई दिक्कत नहीं है। सम, सिंपल समझिए कि, कि समान आवेशों में प्रतिकर्षण होता है, असमान आवेशों में आसक-, आकर्षण होता है। जैसे अगर एक चुंबक ये रखें हम, एक चम-, चुंबक ये रखें, ये चुंबक का पॉजिटिव है, इधर निगेटिव है, इधर भी पॉजिटिव है, इधर निगेटिव है, तो अगर हम इन दोनों चुंबक को आपस में सटाएंगे तो ये नहीं सटेगा। लेकिन, लेकिन स्टूडेंट्स अगर हम, अगर हम ये एक चुंबक लेते हैं, हालांकि ये मैग्नेट पे हम लोग आ गए, ये प्लस और ये माइनस रहे, ये माइनस रहे, अगर, अगर हम इन दोनों को आपस में सटाएंगे तो ये चिपक जाएंगे, ठीक है। यानी समान आवेशों के बीच, ये कूलम्ब्स लॉ हमारा हो गया कि समान आवेशों के बीच प्रतिकर्षण और असमान आवेशों के बीच आकर्षण, यानी एक प्लस प्लस आपस में नहीं सटेगा लेकिन प्लस माइनस आपस में सट जाएगा। इस चीज़ को याद रखिएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। ये हमारा हो गया कूलम्ब्स लॉ। दूसरा, दो आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का परिमाण दोनों आवेशों के परिमाण के गुणनफल का समानुपाती होता है और दोनों आवेशों के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इसको हम न्यूमेरिकल में थोड़ा सा डेरिवेट करके बता देंगे वहाँ पे, ठीक है। फिलहाल हम यहाँ नॉर्मली पढ़ लेते हैं कि कूलम के दो नियम होते हैं। पहला नियम कि समान आवेशों, आवेशों के बीच प्रतिकर्षण और असमान आवेशों के बीच आकर्षण होता है। दूसरा कि दो आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का परिमाण, प्रतिफल जिसको बोलते हैं, दोनों आवेशों के परिमाण के गुणनफल का समानुपाती होता है और दोनों आवेशों के बीच की दूरी के वर्ग, सॉरी, वर्ग का व्युत्क्रमानुपाती होता है। इसे हम कहते हैं कूलम्ब्स लॉ, कूलम के नियम। काफी बार पूछा गया है प्रीवियस ईयर्स, बिल्कुल इग्नोर मत करिएगा, ठीक है। चलिए एक आखिरी सवाल जिसको हम डील करते हैं, बाकी अगले वीडियो में हम लोग चलेंगे। अब बिल्कुल हमारे इस टॉप 100 शॉर्ट क्वेश्चन को बिल्कुल पढ़ना मत भूलिएगा, शेयर तो बिल्कुल इतने दोस्तों के साथ करिए ताकि उनका भी इस बार जो एग्जाम देने वाले हैं बच्चे, उनका भी एग्जाम अच्छा जाए, ठीक है। कूलम के नियम की सीमाओं को लिखें। किसी हर एक चीज़ की एक सीमा होती है, ठीक है। आपके भी जीवन प्रत्याशा की एक सीमा होती है, क्योंकि इंडिया में 65 इयर्स अप्रॉक्स माना गया कि औसतन कोई भी व्यक्ति 65 वर्ष बचता है। तो ये कूलम्स एक नियम है, तो इसकी भी तो सीमाएं होनी चाहिए ना स्टूडेंट्स में भी, राइट। एक कूलम्स लॉ है, इसकी भी तो कुछ सीमाएं होनी चाहिए। तो हम पढ़ते हैं कूलम के नियम की सीमाओं को। पहला कि कूलम का नियम केवल बिंदु आवेश बिंदु आवेश के लिए मान्य है, ठीक है। ये पहला नियम है कि कूलम्स लॉ जो है ना, ये सिर्फ और सिर्फ बिंदु आवेश के लिए मान्य है। दूसरा हम कहेंगे कि कूलम का नियम, नियम केवल स्थिर आवेशों के लिए मान्य है, ठीक है। जब आवेश स्थिर हो तो ये कौन सा नियम लगेगा, कूलम्स लॉ लगेगा। कूलम्स का नियम सिर्फ स्थिर आवेशों के लिए मान्य है।
कूलम का नियम माध्यम पर निर्भर नहीं करता है, फर्क नहीं पड़ता है कि ठोस है, द्रव है, गैस है, किसी भी माध्यम पर निर्भर नहीं करता है। कूलम्स का नियम माध्यम पर निर्भर, सॉरी करता है मे बी, ओहो सॉरी सॉरी सॉरी, मैंने, मुझे बोलना चाहिए था करता है, मैंने बोल दिया नहीं करता है। कूलम्ब का नियम माध्यम पर निर्भर करता है, सॉरी माफ़ करिएगा इस चीज़ के लिए, इंसान है, गलतियाँ छोटी छोटी होती है, अगर आप नहीं समझोगे इस चीज़ को तो कौन समझेगा। चलिए चौथे क्वेश्चन की ओर आते हैं कि कूलम का नियम सार्वत्रिक, इसको हम कहते हैं यूनिवर्सल नहीं होता है, यहाँ पर होना चाहिए, मैंने इसको पढ़ लिया था बाय मिस्टेक, ठीक है, हालांकि लैंग्वेज गलती हो गई थी, मैं मानता हूँ इस चीज़ को कि कूलम का नियम सार्वत्रिक यानी यूनिवर्सल नहीं होता है। और पांचवा जो है कि अगर दो आवेशों के बीच की दूरी ten to the power minus fifteen metre से कम हो तो कूलम का नियम अपनी वैधता खो देता है। आप याद रखिएगा कि दो चार्ज, दो आवेशों के बीच की दूरी, डिस्टेंस जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, एक दूसरे के बीच का अंतर अगर ten to the power minus fifteen metre से कम हो तो कूलम्ब के नियम का पालन वहां पे नहीं होगा। याद रखिएगा इस चीज़ को। उम्मीद है कि ये छोटी सी वीडियो बड़ा ही इंटरेस्टिंग लगा होगा। देखते हैं आप कितने लोगों को आप इसको शेयर करते हो, कितना लाइक करते हो, कितना फीडबैक आता है इस वीडियो पे, ताकि अभी तो ये आठ बना है ना, अभी तो 92 बच रहे हैं, और ये 92 तभी बनेगा जब आपके बहुत सारे, आप इस वीडियो को बहुत सारे दोस्तों के साथ शेयर करोगे, अच्छा फीडबैक रहेगा कि नहीं sir nice video, nice question, nice जो भी हो कॉन्सेप्ट। आप अगर इस तरह का फीडबैक देते हो, बहुत सारे कमेंट करते हो, एक एक स्टूडेंट पचास पचास कमेंट करो, तब तो मुझे लगे कि हाँ बच्चे इस चीज़ के लिए मांग रहे हैं, बच्चे की डिमांड है। और मैंने नंबर दिया भी व्हाट्सअप अपना बीच में, बिल्कुल अच्छे से पढ़ो, वहाँ पे पीडीएफ खरीदो। पीडीएफ खरीदने से आपको 80% तो मैं गारंटी करता हूँ, ठीक है, 80% नहीं आया तो आप मेरे से आके मिल लेना, इतना इतना है हमें, ठीक है, तजुर्बा बच्चों को पढ़ाने का, पाँच साल का एक्सपीरियंस है। चलिए तो बिल्कुल मिलते हैं अगले अगले सेशन में। आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना के लिए थैंक यू स्टूडेंट्स।